दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc second year fourth semester botany के unit second botany of oils, fibre, timber yielding plants and dyes से जुड़ा हुआ एक टॉपिक, और हमारा आज का टॉपिक है फाइबर्स। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे कि फाइबर्स होते क्या हैं, फाइबर्स कितने टाइप के होते हैं, और जितने भी टाइप्स हम पढ़ेंगे उनके एग्जाम्पल को डिटेल से डिस्कस करेंगे, उसके बॉटनिकल नेम, उसके फैमिली, उसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट, उसके कल्टीवेशन के बारे में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि फाइबर्स होते क्या है। Fibres may be defined as any hair like raw material directly obtained from an animal, vegetables और mineral source and converted into non-woven fabrics such as paper or after spinning into yarn, into woven cloth. तो कहने का मतलब ये है कि फाइबर यानी कि रेशों को किसी भी बाल जैसे कच्चे माल के रूप में परिभाषित किया जाता है, जो कि सीधे किसी जानवर, सब्जी, किसी खनिज स्रोत या फिर पौधों से प्राप्त किए जाते हैं, और इन्हें कागज़ जैसे गैर बुने हुए कपड़ों या सूत के रूप में कताई की जाती है और उन्हें कपड़े के रूप में या फिर कह सकते हैं कि फाइबर के रूप में परिवर्तित किया जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि जो फाइबर है वो प्लांट से भी प्राप्त हो सकते हैं, एनिमल से भी प्राप्त हो सकते हैं। तो प्लांट से प्राप्त होने वाले फाइबर को हम बोलते हैं प्लांट फाइबर और एनिमल से प्राप्त होने वाले फाइबर को हम बोलते हैं एनिमल फाइबर। तो यदि हम बात करें फाइबर्स के क्लासिफिकेशन की, यानी कि फाइबर के टाइप की, तो डिफरेंट टाइप के फाइबर होते हैं, उनके यूनिक कैरेक्टर के आधार पर या फिर टेक्सचर के आधार पर हम उन्हें अलग-अलग कैटेगरी में बांट सकते हैं। तो बेसिकली देखा जाए इन्हें फाइव कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला है बास्ट फाइबर, दूसरा है लीफ फाइबर्स, तीसरा है सीड फाइबर्स, चौथा है वुड फाइबर्स और लास्ट है फ्रूट फाइबर्स। तो यहाँ पर पांचों प्रकार के फाइबर्स के नाम दिए गए हैं और उनके एग्जाम्पल भी दिए गए हैं। तो आइए वन बाय वन हम जितने भी फाइबर हैं उनके बारे में डिटेल से समझते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि बास्ट फाइबर होता क्या है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि बास्ट फाइबर पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो बास्ट फाइबर होता क्या है? Bast fibre are long fibres that are obtained from phloem और the outer layer of stem of certain plants. These fiber are usually strong and have greater length to width ratio compare to other plant fiber. तो जो फास्ट फाइबर होते हैं ये लॉन्ग फाइबर होते हैं और ये कुछ पौधों के जो सबसे आउटर लेयर होती है, फ्लोएम होते हैं, उससे बनते हैं, उससे प्राप्त होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो फाइबर होते हैं सबसे स्ट्रांग होते हैं बाकी जो दूसरे फाइबर होते हैं उनकी तुलना में। तो इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। इसके उदाहरण है फ्लैक्स, हेम्प, जूट। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं जूट की। तो सबसे पहले इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं। इसका क्लास है डाइकॉटिलिडन्स, ऑर्डर है मालवेल्स, फैमिली है टिलिएसी और जीनस है कॉर्कोरस। तो फैमिली आप जरूर याद रखेगा, फैमिली है टिलिएसी और इसका बॉटनिकल नेम है, यानी कि इसका जीनस है कॉर्कोरस। तो जो Jute है यह जनरली दो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पीसीज से प्राप्त होता है। पहला जो है वाइट Jute, जो कि कॉर्कोरस कैप्सुलेरिस से प्राप्त होता है। दूसरा है तोसा Jute, जो कि कॉर्कोरस ओलिटोरियस से प्राप्त होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इंडिया और बांग्लादेश में इसे गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये आपको अगर इसका शाइनी अपीयरेंस देखेंगे तो ये गोल्ड की तरह दिखाई देता है, इसलिए इसे गोल्डन फाइबर कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Jute की खेती यानी कि इसके कल्टीवेशन की। तो हमारी जो इकोनॉमी है लार्जली डिपेंड करती है इसकी खेती पर, क्योंकि इससे हायर अमाउंट में फॉरेन करेंसी प्राप्त होता है। और इसके कल्टीवेशन के कौन-कौन से स्टेप हैं नीचे दिए गए हैं, जैसे कि land preparation, jute rotting, use of pesticide, fibre collection, sowing, तो ये सब दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। वैसे इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आगे आप इमेज में देख सकते हैं कि कैसे Jute को निकाला जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Jute का प्लांट है, उसके जो आउटर लेयर है उसको छीला जाता है, फिर उसको पानी में रखा जाता है, प्रोसेसिंग किया जाता है, बाद में इसको सुखाकर कुछ इस तरह से Jute फाइबर तैयार किया जाता है। यदि हम बात करें Jute फाइबर के केमिकल कंपोजिशन की, तो इसमें आपको सेलुलोज 65.2%, हेमीसेलुलोज 22.2%, लिग्निन 12.5%, वाटर लगभग 1.5% और फैट्स और वैक्स आपको 0.6% देखने को मिलते हैं। अगर हम माइक्रोस्कोप की सहायता से इसके अल्ट्रा स्ट्रक्चर को देखें तो आपको सबसे ये आउटर लेयर दिखाई देगा वुड का, और जो सबसे आउटर लेयर है इसी में आपको हेमीसेलुलोज और लिग्निन ये सभी दिखाई देंगे। ये सभी माइक्रोफिब्रिल्स हैं। और अगर हम इसके केमिकल कंपोजिशन को देखें एटलीस्ट, तो आपको इसमें सेलुलोज दिखाई देगा। तो सबसे अधिक जो मात्रा होती है इसमें सेलुलोज की होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Jute के यूजेस की। तो इसका यूज़ सबसे पहले सैकिंग यानी कि बोरा बनाने में, आप सभी ने Jute के बोरे ज़रूर देखे होंगे। इसके अलावा हैसेंस यानी कि टाट, कारपेट, वेबिंग, ट्वाइन यानी कि रस्सी, इन सभी के बनाने में इसका निर्माण होता है। इसके अलावा इसके जो लकड़ियाँ होती हैं, ठीक है ना, ये तो फाइबर की बात हुई, इसके बचे हुए जो लकड़ियाँ होती हैं उसके द्वारा अलग-अलग तरह के डिज़ाइनर फाइबर बनाए जाते हैं। इसके अलावा टेबल मैट है, हैट्स है, ग्लव्स है, लगेज बैग है, फैंसी बैग है, शॉपिंग बैग है, कारपेट्स हैं, ये सभी तैयार किए जाते हैं। इसके अलावा इसका जो एक स्ट्रक्चर है Jute जियो टेक्सटाइल, मतलब कि इसका यूज़ किया जाता है रोड कंस्ट्रक्शन में, कैनाल बैंक प्रोटेक्शन यानी कि जो किनारे कट जाते हैं नदियों के, वहाँ पर उसको रोकने को, सॉइल इरोजन को कंट्रोल करने में। तो यहाँ पर आप Jute के बने हुए इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं और हम डेली लाइफ में कहीं ना कहीं इनका यूज़ भी करते हैं। तो Jute के बाद अगला जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम जनरली सनई के नाम से जानते हैं, इसका बॉटनिकल नेम है क्रोटोलेरिया जंसिया। इसे Sunn hemp भी कहते हैं। इसकी फैमिली है फैबिएसी और बॉटनी, बॉटनिकल नेम है जैसा कि मैंने बताया है Crotalaria juncea. Common name Sunn hemp, सनई, सन, इन सभी नामों से ये जाना जाता है। और इसका प्लांट पार्ट जो यूज़ होता है वो होता है स्टेम बास्ट फाइबर, यानी कि ये भी एक बास्ट फाइबर का एग्जाम्पल है। बात करते हैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, कहाँ कहाँ पाया जाता है। इसका कल्टीवेशन सिलोन, इंडिया और साउथर्न एशिया में किया जाता है। और वही बात करें इंडिया में, तो इंडिया में इसका कल्टीवेशन यूपी, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, बिहार, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में होता है। यदि हम बात करें इसके प्लांट की, तो ये एक प्रकार का खरीफ क्रॉप है और ये जनरली आपको ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में देखने को मिलता है। और ये ऐसे जगह पर उगता है जहाँ पर एनुअल जो रेनफॉल होता है वो 50 टू 75 सेंटीमीटर से कम होता है। और इसके लिए जो सॉइल की ज़रूरत होती है वह एलुवियल और लोमी सॉइल होता है। इसका जो पौधा होता है वो लंबा श्रब है और इरेक्ट ब्रांचेस होते हैं। इनकी जो पत्तियां होती है वो सिंपल और लैंसियोलेट होती है। वहीं अगर हम बात करें इनके इन्फ्लोरेसेंस की, तो इनकी जो इन्फ्लोरेसेंस है वो एक्सिलरी रेसिम होती है। इनका जो फ्लावर होता है वो येलो कलर का होता है, पेपोलिनियस होता है, इरेगुलर और हर्माफ्रोडाइट होता है। वहीं बात करें हम फ्रूट की, तो इन्फ्लेटेड पॉड होते हैं और इसका जो बीज होता है वो डार्क ग्रे या फिर ब्लैक कलर का किडनी शेप्ड होता है। यदि हम बात करें इसके फाइबर की, तो इसका जो फाइबर होता है वो स्टैंडर्ड और रिबन लाइक होता है, वेरी लाइट इन कलर और लॉन्ग लशरस अपीयरेंस होता है। इसके जो फाइबर होते हैं वो बहुत ही अच्छे रेजिस्टेंस होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म और मॉइस्चर के। और इनका जो फाइबर होता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल होता है, क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में टेंसिल स्ट्रेंथ पाई जाती है। और अगर इसके केमिकल कंपोजिशन, कंपोजिशन की बात करें तो इसमें 80% सेलुलोज देखने को मिलता है। इसके अलावा थिकनिंग के लिए इसके अंदर लिग्निन भी पाई जाती है। यदि हम बात करें सनई की यूजेस की, तो इसके जो फाइबर होते हैं वो रस्सियाँ बनाने में, रोप्स बनाने में, टॉइंस बनाने में, कॉर्ड बनाने में, इन सबों में यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा इसके जो रॉ मटेरियल होते हैं इनका यूज़ टिश्यू पेपर और करेंसी पेपर बनाने में भी किया जाता है। इसके अलावा जो फिशिंग नेट होती है वो भी इसी से बनाई जाती है, क्योंकि ये पानी के अंदर डिस्ट्रॉय यानी कि ख़राब नहीं होते। और इसके जो स्टॉल का है और जो लीफ है इसका यूज़ किया जाता है फॉडर के रूप में कैटल के लिए। तो बास्ट फाइबर के बाद अगला जो फाइबर का टाइप है वो है लीफ फाइबर, सीड फाइबर। तो इनके बारे में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में सेकेंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।